नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका मेरे अपने यूट्यूब चैनल सपन कुमार लोग क्लास दोस्तों आज हम बात करेंगे कि क्या एक मेजिस्ट्रेट 156 सेर्पिसिक तैत सीबियाई को इन्वेस्टिकेशन करने का आदिश दे सकता है या नहीं दे सकता है दोस्तों इस विशय पर अलग-अलग आईकोटों के अलग-अलग निर्णे आ चुके थे दोस्तों गुजरात हाई कोट और करनाटक हाई कोट इन दोनों हाई कोटों ने इस कोश्चन का नेक्टिव मांसर दिया था यानि कि उन दोनों हाई कोटों ने ये का था कि वही एक मेजिस्टेट जो है 156 से आरपीसी के तैद करने का आदेश नहीं दे सकता है इसके बाद में दोस्तों दिली हाई कोट और राजस्तान हाई कोट इन दोनों हाई कोटों ने इस बात को बताया कि जो मेजिस्टेट है वह 156 से आरपीस के तैद करने के लिए तो इन जब दोनों हाई कोटों के अलग-अलग जज्जमंट आए और इनसे वेतेत हो करके सीबिय ने राजस्तान हाई कोट और दिली हाई कोट का जो मेजिस्टेट का जो आदेश है उसको कनफर्म करने के विरोध में सुप्रिम कोट में अपील करी तो सुप् इसमें इंडर ने दिया है कि वह एक जो मेजिस्टेट है वह 156 CRPC के अपने पावर का यूज करते हुए कि CBI को investigation करने का आदेश नहीं दे सकता है क्योंकि मेजिस्टेट जो है केवल ओ केवल जो थाने का SHO है उसी को investigation करने का आदेश दे सकता है 156 CRPC के तहत और किसी को नहीं दे सकता या इसमें यहां तक कह दिया गया है कि 156 CRPC तहत जो मेजिस्टेट है वह SHO से जो उपर के rank के जो व्यक्ति होते हैं, जैसे सर्किल इंस्पेक्टर है, या सुपरेटेंडरेंड है, उनको भी आदिश नहीं कर सकता कि वो investigation करें, वो केवल केवल थाने का जो बार सादक अधिकारी है, उसी को ही आदिश कर सकते हैं, कि भी वो investigation करें, हाँ, ये जो उसके थाने के बार सादक अधिकारी से superior rank के वेखती हैं वो स्वेच्छा सती यानकि CRPC के धारा 36 के पावर का यूज़ करते हुए उस मामले में investigation कर सकते हैं या राजसरकार उनको आदेश कर सकती है superior अधिकारीयों को थाने के जो बारतात अधिकारीयों के superior अधिकारी को आदेश कर सकते हैं कि आप इस मामले में investigation करें तो कुल मिला करके आप लोग समझ गये होंगे कि जो magistrate है वो CBI को आदेश नहीं कर सकता है कि वो 156 से इन्वेस्टिकेशन करें वो केवल ठाने के बार्सा तक आदिगारी को इन्वेस्टिकेशन करने का आदेश देश सकता है जहां तक कि वो उसके superior अधिकारीयों को भी आदेश नहीं कर सकता है कि उस मामले में investigation करें नमस्कार थैंक्यो